किसान नेता राकेश टिकैत ने मंगलवार को राजस्थान के सीकर में संयुक्त किसान मोर्चा की किसान महापंचायत को संबोधित किया। इस मौके पर टिकैत ने कहा कि अगर केंद्र सरकार ने कृषि कानूनों को वापस नहीं लिया तो इस बार आह्वान संसद तक घेरने का होगा और वहीं 4 लाख ट्रैक्टर नहीं बल्कि 40 लाख ट्रैक्टर जाएंगे। इसके साथ ही उन्होंने किसानों से तैयार रहने को भी कहा, क्योंकि कभी भी दिल्ली जाने का आह्वान हो सकता है। भारत चीन की सीमा पर तनाव के बीच खबर थी कि भारत चीन की कंपनियों को निवेश करने की मंजूरी दे रहा है, लेकिन विदेश मंत्रालय के अधिकारियों ने बताया कि भारत चीन के साथ किसी भी तरह की निवेश को मंजूरी देने पर कोई विचार नहीं कर रहा। गुजरात में स्थानीय निकाय चुनाव हुए। चुनाव 144 वार्ड की 576 सीटों पर हुए। इसमें आम आदमी पार्टी ने 27 सीटों पर जीत प्राप्त की। अब आम आदमी पार्टी ने जब 27 सीट प्राप्त कर ही ली हैं तो वह मुख्य विपक्ष की भूमिका निभाएगी। पार्टी के उम्मीदवारों की जीत से दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने खुशी भी जाहिर की है। उन्होंने गुजरात की जनता को thank you भी बोला है। अब वह 26 फरवरी को गुजरात जाएंगे और सूरत में रोड शो करके जनता को धन्यवाद देंगे। गुजरात में स्थानीय निकाय चुनावों के नतीजे आ गए हैं। बीजेपी को जिसमें बड़ी जीत हासिल हुई है। बीजेपी को कुल 883 सीटों पर कामयाबी मिली है। वहीं पर कांग्रेस को मात्र 55 सीटों पर। तो अगर आम आदमी पार्टी की बात करें तो आम आदमी पार्टी ने सूरत में कांग्रेस को हैरान करते हुए 27 सीटों पर परचम लहराया। गुजरात के 6 नगर निगमों में कुल 144 वार्डों की 576 सीटों पर मतदान हुआ था। 21 फरवरी को यह मतदान हुए थे, जिसमें भाजपा को एक तरफा जीत हासिल हो गई। देश के कुछ राज्यों में कोरोना वायरस के बढ़ते मामलों को देखते हुए दिल्ली सरकार भी अलर्ट पर आ गई है। दिल्ली सरकार ने देश के 5 राज्यों में दिल्ली आने जाने वाले लोगों के लिए कोरोना की नेगेटिव रिपोर्ट लाना अनिवार्य कर दिया है। अब महाराष्ट्र, केरल, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश और पंजाब से दिल्ली आने वाले लोगों को नेगेटिव RT-PCR दिखाने पर ही दिल्ली में एंट्री दी जाएगी। केरल में विधानसभा चुनाव से पहले ही सीपीएम को बड़ा झटका लग गया है। केरल की भाजपा जिला समिति ने यह दावा किया है कि कोवलम में सीपीएम की 2 शाखाओं का भाजपा में विलय हो गया है। जिला समिति के अनुसार सीपीएम क्षेत्र के सदस्य मुकोला प्रभाकरन ने नेतृत्व में लगभग 100 सीपीएम कार्यकर्ता केंद्रीय मंत्री प्रहलाद जोशी और वी मुरलीधरन की उपस्थिति में भाजपा में शामिल हो गए। महिला अपराधी शबनम को होने वाली फांसी की सजा फिलहाल टाल दी गई है। अमरोहा की कोर्ट में शबनम के वकील ने कहा कि उसने 3 दिन पहले ही उत्तर प्रदेश की राज्यपाल आनंदीबेन पटेल को दया याचिका भेजी है। जब तक दया याचिका पर निर्णय नहीं होता तब तक डेथ वारंट जारी नहीं किया जा सकता। सरकारी वकील महावीर सिंह ने बताया कि अब दया याचिका पर फैसला आने के बाद ही डेथ वारंट पर निर्णय हो पाएगा। आपको बता दें कि शबनम देश की पहली ऐसी महिला है जिसे आज़ादी के बाद फांसी दी जाएगी, क्योंकि उसने अपने प्रेमी के साथ मिलकर अपने ही परिवार के साथ लोगों की हत्या कर दी थी।
महाराष्ट्र, पंजाब समेत कुछ राज्यों में कोरोना वायरस से जुड़े मामलों में तेजी आ गई है। इसी बात को लेकर केंद्र सरकार की परेशानी भी बढ़ती नजर आ रही है। इसी बीच कोरोना वैक्सीनेशन अभियान को तेज किए जाने की दिशा में काम शुरू हो गया है। देश में रजिस्टर्ड 42% फ्रंटलाइन वर्कर्स को कोरोना टीके की पहली डोज लगाई जा चुकी है। वहीं 2 फरवरी के बाद से 9 राज्यों में 60% से ज़्यादा फ्रंटलाइन वर्कर्स को वैक्सीन की पहली डोज मिल चुकी है। दूसरी ओर उन हेल्थ वर्कर्स को जिन्हें कोरोना टीकाकरण लगवाए एक हफ्ते से ज़्यादा हो चुका है, उनमें से 63% लोगों को मंगलवार को दूसरी डोज दी जाएगी। आज राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने गुजरात के अहमदाबाद में नरेंद्र मोदी स्टेडियम का उद्घाटन किया। उद्घाटन समारोह में केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह, राजस्थान के राज्यपाल आचार्य देवव्रत, खेल मंत्री किरेन रिजिजू और बीसीसीआई सचिव जय शाह मौजूद रहे। भारत और इंग्लैंड के बीच जो 4 मैचों की टेस्ट सीरीज चल रही है, उसका तीसरा टेस्ट इसी मैदान में खेला जा रहा है। मोदी स्टेडियम दुनिया का सबसे बड़ा क्रिकेट स्टेडियम है, जिसमें 1,10,000 दर्शकों के बैठने की क्षमता है। इसकी और भी खासियत जानने के लिए आप डिस्क्रिप्शन में चेक कर सकते हैं। राजस्थान विधानसभा में बुधवार को मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने अपना तीसरा बजट पेश किया। कोरोना के बीच यह राज्य का पहला पेपरलेस बजट है। मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने सदन में यह बजट पेश किया क्योंकि मुख्यमंत्री के पास ही वित्त विभाग भी है। मुख्यमंत्री ने कहा कि उनकी सरकार अगले साल कृषि पर एक अलग बजट पेश करेगी। कांग्रेस के पूर्व अध्यक्ष राहुल गांधी ने मंगलवार को त्रिवेंद्रम में चुनावी जनसभा को संबोधित किया था। इसी दौरान राहुल गांधी ने साउथ और नॉर्थ के लोगों में फर्क की बात कही। राहुल गांधी ने कहा था कि मैं पिछले 15 सालों तक उत्तर में एक सांसद रहा, वहां मुझे एक अलग तरह की राजनीति की आदत हो गई थी। मेरे लिए केरल आना बहुत नया था। बस फिर क्या था, उनके इस बयान पर बीजेपी के कई नेताओं ने उनको नसीहत दे डाली। केंद्रीय मंत्री और अमेठी की सांसद स्मृति ईरानी ने राहुल गांधी को एहसान फरामोश कहा, तो वहीं पर बीजेपी के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा ने भी इस मामले में राहुल गांधी को घेरा है और कहा है कि कुछ दिनों पहले राहुल गांधी पूर्वोत्तर में थे तो पश्चिमी हिस्से के लिए जहर उगल रहे थे, तो वहीं आज दक्षिण में हैं तो उत्तर के लिए जहर उगल रहे हैं। श्रीलंका ने चीनी ड्रैगन को बड़ा झटका देते हुए उसकी साइनोफार्म कोरोना वैक्सीन को अभी अनुमति देने से मना कर दिया। कैबिनेट के सह प्रवक्ता डॉक्टर रमेश पथिराना ने बताया कि चीनी वैक्सीन का भी तीसरा चरण का ट्रायल पूरा नहीं हुआ है। उन्होंने कहा कि साइनोफार्म वैक्सीन के पंजीकरण के बारे में अभी पूरी जानकारी उन्हें भी नहीं मिली। श्रीलंका को अब 1 करोड़ 40 लाख लोगों को वैक्सीन लगवाने के लिए ऑक्सफोर्ड की कोरोना वैक्सीन पर भरोसा करना पड़ेगा।
1 मार्च से 60 से अधिक उम्र के लोगों को कोरोना से बचाव का टीका लगाया जाएगा। यह टीका केवल सरकारी केंद्रों में मुफ्त मिलेगा, जबकि प्राइवेट में इसके लिए शुल्क देना होगा। यह शुल्क कितना होगा, यह अभी 1-2 दिन में तय किया जाएगा। यह बात केंद्रीय मंत्री और बीजेपी प्रवक्ता प्रकाश जावड़ेकर ने बुधवार को कैबिनेट की ब्रीफिंग के दौरान दी। उन्होंने बताया कि ऐसे करीब 10 करोड़ लोग हैं और 10,000 सरकारी केंद्र हैं जिनमें टीका लगाया जाएगा। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने बजट सत्र के दौरान विधानसभा में बोलते हुए कहा कि 2.5 साल का बच्चा टोपी पहने हुए व्यक्तियों को गुंडा समझता है। दरअसल विपक्ष में बैठी समाजवादी पार्टी के सदस्य लाल टोपी पहनकर सदन की कार्रवाई में हिस्सा ले रहे हैं। सीएम योगी ने एक वाक्य का जिक्र करते हुए इस बात पर टिप्पणी करी। तो फिलहाल इस खबर में इतना ही। ज्यादा खबरों देखते रहिए outhum news. धन्यवाद।